हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का SSC bano के चैनल में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम आज बात करेंगे यूनिट डिजिट, मतलब कि इकाई के अंक के बारे में हम बात करने वाले हैं। तो इसमें कुछ प्रश्न होंगे और कुछ इसमें पहले हम नियम बताएंगे। तो क्या नियम होता है, क्या बेसिक होता है, तो उसके बाद कुछ हम इसमें क्वेश्चन करवाएंगे। जैसे है, अगर हम नियम की देखते हैं कि यूनिट डिजिट किसे कहते हैं, इकाई का अंक हम किसे कहते हैं। तो इकाई का अंक क्या होता है, किसी भी संख्या का अंतिम जो पद होता है वह इकाई का अंक होता है। किसी भी संख्या का अंतिम पद वह इकाई अंक होता है। जैसे कोई संख्या हमने लिख दिया गया है पाँच तीन चार दो एक, तो इसमें इकाई का अंक जो हो जाएगा वह एक जो होगा यह इकाई का अंक है। यही फ्रेंड्स यूनिट डिजिट है, यही यूनिट डिजिट है। इतना तो आप सभी को पता ही होगा। आगे देखते हैं फ्रेंड्स, अगर हम यहाँ से बात करते हैं क्वेश्चन की, तो अब हम यहाँ से सीधे क्वेश्चन पर आते हैं। तो इकाई अंक बस इतना ही है। आगे क्वेश्चन दो चार नियम है, दो चार नियम को अभी इसे बताएंगे। पहले हम देखते हैं क्वेश्चन के बारे में। पहला पहला क्वेश्चन लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन लेते हैं फ्रेंड्स, कहीं पर दिया गया छप्पन प्लस का सेवेंटी थ्री प्लस का सेवेंटी टू और प्लस का थर्टी थ्री, ऐसे दिया गया फ्रेंड्स एट्टी टू। अगर हम इसको जोड़ेंगे तो इसमें जो आएगा इकाई के अंक पर क्या निकल के आने वाला है। अगर हम इसको जोड़ते हैं तो तीन दो पाँच दो सात तीन दस और दस और छः सोलह निकल के आ जाता है। मतलब कि इकाई के अंक पर यहाँ पर छः निकल के आएगा। आगे कुछ भी आए उससे मतलब नहीं है, मगर इकाई के अंक पर सिर्फ छः ही निकल के आएगा। हमने कैसे इसे छः निकाल दिया, तो हमने सिर्फ जोड़ा है सिंपली छः प्लस तीन प्लस का दो प्लस का तीन प्लस का दो, दो जोड़ा है तो यहाँ पर छः निकल के आएगा इकाई के अंक पर। कैसे, तीन दो पाँच दो सात तीन दस, दस छः सोलह निकल के आएगा। तो सोलह एक उधार हो रहा है, मगर हमारा जो आएगा इकाई के अंक पर वह छः ही आएगा, छः ही आएगा। आगे इसी प्रकार से एक और क्वेश्चन देखते हैं। एक और क्वेश्चन देखेंगे फ्रेंड्स। अगर हम देखेंगे यहाँ पर किसी भी संख्या का इकाई अंक जो होता है, अब यहाँ से हम बात करते हैं, यहाँ से एक नियम निकल के आ रहा है कि किसाई किसी भी किसी भी संख्या का इकाई अंक जो होता है वह सभी संख्याएं जो दी गई है उन संख्याओं का परिणामी मान जो मान पर निर्भर करता है। मतलब कि यहाँ पर इन संख्याओं का अगर हम इकाई अंक निकालते हैं तो इन संख्याओं का जो इकाई अंक आएगा, इन सभी का अगर हम योग करेंगे, परिणाम जो निकालेंगे वही यही वह वह यहाँ पर इकाई अंक निकल के आ जाएगा। जैसे एक और क्वेश्चन देखते हैं, पैंतीस जैसे दिया गया पैंतीस गुणे सैंतीस और गुणे पैंतालीस, यहाँ पर दिया गया फ्रेंड्स इस प्रकार से, तो इसका इकाई अंक क्या निकल के आने वाला है। अगर यहाँ से बात करेंगे पाँच सात पैंतीस, पाँच गुणे सात करेंगे तो यहाँ पर पैंतीस निकल के आने वाला है। तो दूसरी बार क्या करेंगे, यहाँ से इसका पाँच लेंगे, पाँच गुणे पाँच कर देंगे, इसका पाँच लेंगे तो पचास पच्चीस, इकाई के अंक पर पाँच निकल के आने वाला है। इससे एक बात यह पता चलती है फ्रेंड्स, अगर किसी भी संख्या में अगर हमने पाँच से गुणा कर दिया है, किससे, पाँच से गुणा कर दिया है, अगर वह सम है तो वहाँ पर जीरो आएगा। मतलब इकाई के अंक पर अगर किसी भी संख्या में सम से गुणा करते हैं तो जीरो आता है, अगर हम विषम से गुणा करते हैं तो इकाई के अंक पर पाँच ही आएगा, अगर हमने पाँच से गुणा कर दिया है तो। जैसे इसमें बात करते हैं तो इसमें हमने पाँच से गुणा कर दिया तो सैंतीस यहाँ पर विषम संख्या है और पैंतालीस भी एक विषम संख्या है। तो देखेंगे फ्रेंड्स यहाँ से विषम विषम का गुणा करते हैं तो इकाई के अंक पर पाँच ही आता है, पाँच ही आता है। तो दूसरे नियम की बात करें, दूसरा नियम क्या कहता है, जो हमने बात किया था कि सम है, अगर अगर सम है तो जैसे क्वेश्चन लेते हैं, पच्चीस लेते हैं और गुणे यहाँ पर करते हैं छब्बीस और गुणे सैंतीस और गुणे अट्ठासी और गुणे का हम करते हैं निन्यानवे। कुछ भी लेते हैं मगर यहाँ पर जो आता है एक पाँच आता है और उसके बाद एक सम संख्या आती है, तो इसका इकाई का अंक हमेशा जीरो ही आएगा। चलिए यहाँ से सिद्ध करते हैं। तो पाँच गुणे अगर हम छः करते हैं तो तीस निकल के आ जाता है, तो तीस, अब इसका इकाई का अंक लेंगे, अंक अंक जीरो है, जीरो में हम किसी भी संख्या से हम गुणा करेंगे तो जीरो ही देगा। फिर जीरो का गुणा हम आठ से करेंगे तो यह भी जीरो ही देगा। फिर जीरो का गुणा हम नौ से करेंगे तो यह भी जीरो ही देगा। तो हम कहेंगे यहाँ से इकाई के अंक पर जीरो ही आएगा। तो किसी भी संख्या को अगर आप पाँच अंत में पाँच इकाई के अंक पर और इकाई के अंक पर अगर सम है, किसी संख्या सम से गुणा करते हैं हम तो अंत में हमेशा जीरो ही देता है, इकाई के अंक पर जीरो ही देता है। इस दो नियम को आप फ्रेंड्स ध्यान में और रखना। आगे और देखते हैं, अगर हम फ्रेंड्स किसी सभी सम संख्याओं सभी, अगर हम यहाँ से एक नियम और होता है कि अगर हम सभी सम संख्याओं का गुणनफल करते हैं तो इसका इकाई अंक निकालते हैं। जितने भी सम संख्या हैं अगर हम उनका आपस में गुणा करते हैं तो उनके अगर इकाई का हम अंक निकालते हैं तो वह उसका इकाई का अंक क्या निकल के आएगा, उसका इकाई का अंक जो निकल के आने वाला है वह जीरो ही निकल के आने वाला है। कैसे, जैसे दो है सम संख्या है, चार अगली सम संख्या चार छः आठ दस, दस आ गई ना, दस में जीरो आ गया है, तो जीरो से किसी भी संख्या में गुणा करेंगे तो इकाई के अंक में जीरो ही आएगा। आगे फ्रेंड्स ऐसे ही हम कुछ भी लिख सकते हैं, अब कोई मतलब नहीं, मगर यहाँ पर जब जीरो आ गया इकाई के अंक पर तो हम कहेंगे जीरो ही निकल के आएगा।
अगला नियम क्या कहता है? अगला नियम यह कहता है फ्रेंड्स, सभी विषम सभी विषम संख्याओं का अगर हम निकालते हैं, अगर सभी विषम संख्याओं का, यह कह दें हम सभी विषम अपरिमेय, सभी विषम अपरिमेय संख्याओं का अगर हम गुणा करते हैं, अगर गुणा करते हैं या इकाई का अंक निकालते हैं, तो यहाँ से गुणा करने पर इकाई का अंक क्या निकल के आने वाला है? हम कहेंगे इकाई के अंक पर पाँच ही निकल के आने वाला है। जैसे विषम की बात करते हैं, एक तीन पाँच सात कुछ भी हो जाए आगे, तो यहाँ पर पाँच आ गया। अगर हम पाँच का गुणा तीन में करते हैं तो पंद्रह ही आएगा, मतलब इकाई के अंक पर पाँच ही देगा, पाँच ही देगा। तो ऐसे अगर हम, मैंने बात किया, मैंने कहा दिया कि परमेय, आप परमेय का, तो परमेय क्या हो जाएगा? परमेय संख्या मतलब अभाज्य संख्याएं, अभाज्य संख्या जो हो जाएगी जैसे तीन, बीस, विषम अभाज्य संख्या तीन पाँच सात ग्यारह, अगर हम इन सब का गुणा करेंगे फ्रेंड्स, इसमें इकाई का अंक निकालेंगे तो पाँच ही निकल के आएगा, क्योंकि पाँच से गुणा किए हैं विषम संख्याओं पर, तो पाँच ही निकल के आएगा। कैसे देखते हैं फ्रेंड्स, यहाँ से जैसे हम देखेंगे आगे एक नियम और पता चलता है, आगे एक नियम और फ्रेंड्स कि अब आता है फैक्टोरियल का। फैक्टोरियल का यहाँ पर इकाई का अंक क्या आएगा? जैसे तीन फैक्टोरियल दिया गया है तो तीन फैक्टोरियल का इकाई का अंक क्या आएगा? तीन फैक्टोरियल कैसे, तीन गुणे दो गुणे एक बराबर तीन दूनी छः का नम छः, छः आएगा इकाई का अंक तीन फैक्टोरियल पर। हम चार फैक्टोरियल पर देखते हैं तो चार फैक्टोरियल पर देखेंगे इकाई का अंक, तो चार गुणे तीन गुणे दो गुणे एक, तो चार तीन बारह दूना चौबीस, एक नम चौबीस, तो चार निकल के आएगा इकाई का अंक चार फैक्टोरियल का। हम पांच फैक्टोरियल देखते हैं फ्रेंड्स, पांच फैक्टोरियल देखेंगे तो पाँच गुणे चार गुणे तीन गुणे दो गुणे एक, तो पाँच फैक्टोरियल देखेंगे तो पाँच चौक बीस, अब बीस जो आ गया यहाँ पर फ्रेंड्स जीरो ही आ गया इकाई के अंक पर। अब जीरो आए इकाई के अंक पर, अब इकाई के अंक से हम किसी भी संख्या में गुणा करेंगे तो इकाई के अंक पर हमेशा जीरो ही देगा। हम कहेंगे पाँच फैक्टोरियल में इकाई का अंक क्या आएगा, जीरो आएगा, जीरो आएगा। यहाँ पर चार आ गया और यहाँ पर छः आ गया है। यह इकाई का अंक है, यूनिट डिजिट है, यूनिट डिजिट है। तो आगे देखते हैं छः फैक्टोरियल में, हम छः फैक्टोरियल की बात करते हैं तो छः गुणे पाँच गुणे चार गुणे तीन गुणे दो गुणे एक, तो बराबर निकल के आएगा छः पंचे तीस। यहाँ पर भी फ्रेंड्स तीस निकल के आएगा, मतलब जीरो निकल के आ गया है, तो जीरो ही इसका मान आएगा। तो फ्रेंड्स हम देख रहे हैं कि पाँच फैक्टोरियल या पाँच फैक्टोरियल से ऊपर जितने का भी अगर हम निकालेंगे, यहाँ से सात का निकालेंगे तो भी उसमें छः गुणे पाँच ही आएगा, मतलब कि जीरो ही बनेगा। तो हम कहेंगे अगर हम पाँच फैक्टोरियल या पाँच फैक्टोरियल से ऊपर का निकालते हैं तो उसका इकाई अंक जीरो ही आएगा। बस हमको दो का याद करना है, तीन फैक्टोरियल का छः होता है, चार फैक्टोरियल का चार होता है, चार निकल के आता है। तो फ्रेंड्स आशा करते हैं आप सभी को यह प्रश्न अच्छी तरीके से समझ में आया है। एक बात और फ्रेंड, एक प्रश्न और देखते हैं यहाँ से।
एक प्रश्न और देखेंगे, जैसे क्वेश्चन दिया गया है एक गुणे दो गुणे तीन गुणे चार गुणे पाँच गुणे छः गुणे पाँच गुणे छः गुणे सात गुणे आठ गुणे नौ गुणे दस। अब कहा गया लगातार दस संख्याओं का गुणा करने पर और इसको हम सौ से भागा देते हैं, सौ से भागा देने पर इसका इकाई का अंक क्या निकल के आने वाला है, इकाई का अंक क्या निकल के आने वाला है। चलिए हम इकाई का अंक बात करते हैं, यहाँ से जीरो से जीरो चला जाएगा और पाँच का गुणा अगर हम दो से करते हैं तो दस देगा, यहाँ जवाब कितना देगा, दस देगा, तो दस से दस चला जाएगा, यहाँ पर दस देगा तो जीरो से जीरो चला जाएगा। अब बचेगा यहाँ पर चार तिहाई बारह, चार तिहाई बारह, दो बच गया है दो और छः दूनी बारह, दो बच गया है, सात दूनी चौदह, सात दूनी चौदह, चार बच गया तो आठ चौक बत्तीस, आठ चौक बत्तीस, दो बच गया, नौ दूनी अट्ठारह, तो नौ दूनी अट्ठारह, इसका इकाई का अंक क्या निकल के आने वाला फ्रेंड्स, हम कहेंगे इकाई का अंक निकल के आने वाला है आठ निकल के आ जाएगा। यहाँ से फ्रेंड्स एक नियम और बचता है घात वाला। घात वाला क्या होता है, जैसे आगे फ्रेंड्स घात दिया रहता है, जैसे यक्स की पावर घात में बात करते हैं, घात में कैसे दी रहती है, जैसे यक्स की पावर एन में घात दी रहती है, यक्स की पावर एन, एन क्या है, एन कोई भी नंबर हो सकता है, मतलब कोई भी घात हो सकती है यक्स की। और यक्स क्या है, यक्स कोई भी नंबर हो सकता है, जैसे यक्स की जगह पर जीरो एक दो तीन चार पाँच, मतलब कुछ भी हो सकता है इकाई के अंक पर, या यक्स जो है या इकाई का अंक है, और एन जो है एन इसकी पावर है, पावर मतलब कि कुछ भी हो सकता है, पावर में कुछ भी। तो अगर फ्रेंड्स घात अगर यहाँ पर यक्स बराबर दिया गया है, यक्स बराबर अगर हम बात करते हैं जीरो एक पाँच या छः आता है, अगर यक्स बराबर जीरो एक पाँच छः आता है तो हम कहेंगे इसका जो यूनिट डिजिट आएगा, मतलब कि इकाई का अंक आएगा, घात कुछ भी हो, सम या विषम कुछ भी हो, तो इकाई के अंक पर हमेशा यही संख्या आएगी, मतलब कि दो जीरो एक पाँच छः ही आएगा, जीरो एक पाँच छः ही आएगा हमेशा इकाई के अंक पर। अगर फ्रेंड्स एक बार और अगर देखते हैं कि अगर इकाई के अंक पर मतलब यक्स का मान अगर एक बार चार है, चार या नौ आता है, इकाई का अंक अगर चार या नौ आता है तो चार की पावर अगर सम है, चार की पावर अगर सम है और चार की पावर अगर विषम है, नौ की पावर अगर सम है और नौ की पावर विषम है, तो अगर फ्रेंड्स चार की पावर अगर सम है तो इसका मान निकल के आना चार चौक सोलह, अगर सम है तो छः आएगा, अगर विषम है चार चौक सोलह चौका चौसठ, हम कहेंगे चार आएगा, चार आएगा। जैसे चार की पावर अगर हम चार कवर करेंगे तो सोलह आता, अगर चार का क्यूब करते हैं तो चौसठ आएगा, चार क्यूब करने पर तीन एक विषम संख्या है। इसी प्रकार से अगर हम नौ का स्क्वायर निकालते हैं, वर्ग निकालते हैं, तो इकाई के अंक पर एक आएगा। अगर इसका फ्रेंड्स विषम निकालते हैं, अगर सम है तो एक आएगा, अगर इसका विषम निकालेंगे तो फ्रेंड्स इकाई के अंक पर नौ ही आएगा। जैसे अगर बात करते हैं नौ का हम स्क्वायर करते हैं तो जो कि दो सम है, तो सम आने पर क्या होगा, इक्यासी, इकाई के अंक पर एक ही आएगा। अगर नौ का क्यूब निकालते हैं तो नौ का क्यूब होता है फ्रेंड्स सात सौ उनतीस, तो हम कहेंगे यहाँ पर देख रहे हैं यह विषम है तो यहाँ पर नौ आ रहा है, तो नौ आ रहा है। यह फ्रेंड्स यहाँ पर हो गए। अब बची कितनी संख्याएं में, हम कहेंगे जीरो एक पाँच छः और चार नौ, इतनी संख्याएं हो गई हैं। अब बची हैं अगर यक्स बराबर एक, अगर यक्स बराबर दो आता है, तीन आता है, सात आता है और आठ आता है, और आठ आता है, इनमें से भी कोई संख्या आती है तो, तो इसके लिए फ्रेंड्स हमारा साइकिल होता है, मतलब चक्रीयता होती है। चक्रीयता क्या होती है, अगर हम दो का वर्ग निकाल, दो का पावर एक करते हैं तो दो ही आता है, अगर दो का पावर दो करते हैं तो चार आता है, अगर दो के पावर तीन, दो की पावर तीन करते हैं तो आठ आएगा इकाई के अंक पर। अगर दो की पावर हम यहाँ पर चार करते हैं तो फ्रेंड्स इकाई के अंक पर आने वाला है सोलह, मतलब छः आएगा। और यहाँ से अगर दो की पावर पाँच करते हैं तो बत्तीस आएगा, और दो की पावर छः करते हैं तो फ्रेंड्स इसका मान चौंसठ होता है। आगे अगर दो की पावर हम करते हैं सात तो एक सौ अट्ठाईस होता है। अगर दो की पावर हम फ्रेंड्स करते हैं सात के बाद आठ तो दो सौ छप्पन होता है, दो सौ छप्पन। हम देख रहे हैं फ्रेंड्स यहाँ से कि हम बात करेंगे एक दो तीन, मतलब कि दो चार आठ छः, फिर दो चार आठ छः, मतलब बात करते हैं कि यहाँ से चार चार के बाद इकाई का अंक जो आ रहा है रिपीट हो रहा है, तो यहाँ से यह एक चक्रीयता का निर्माण करता है, मतलब कि यहाँ से यह इन सभी का एक चक्रीयता का निर्माण हो जाएगा। जैसे अगर हम तीन की पावर एक करते हैं तो तीन आता है, तीन की पावर दो करते हैं तो नौ आता है, तीन की पावर अगर हम तीन करेंगे तो फ्रेंड सत्ताईस आएगा, सात आएगा इकाई के अंक पर। अगर हम तीन की पावर फ्रेंड चार करते हैं तो नौ आ, मतलब इकाई के अंक पर एक आएगा। फिर इसी प्रकार से अगर हम फ्रेंड्स इसका पावर अगर हम चार के बाद फिर पाँच करेंगे तो पाँच करेंगे तो यहाँ पर इकाई के अंक पर तीन आएगा, फिर वही रिपीट हो जाएगा, यहाँ पर फिर रिपीट हो जाएगा। ऐसे फ्रेंड दो तीन सात और आठ का रिपीटिशन होता है। तो यहाँ से देखेंगे कि अगर हम बात करते हैं यक्स की पावर यन है, यन है तो यक्स की पावर यन है, यक्स बराबर दो तीन सात आठ है, तो यन को हम डिवाइड करेंगे, यन को किससे डिवाइड करेंगे, यन एक बहुत बड़ी संख्या जैसे दी रहती है तो यन को हम चार से डिवाइड करते हैं। चार से डिवाइड करने पर अगर इसका रिमाइंडर, रिमाइंडर जो है, अगर इसका रिमाइंडर जीरो आता है, अगर रिमाइंडर जीरो आता है फ्रेंड्स तो हम कहेंगे इसका जो पावर होगा वह पावर चार लगा देंगे। क्या लगाएंगे, रिमाइंडर होगा तो हम कहेंगे यक्स जो यूनिट डिजिट पर होगा यक्स की पावर वहाँ पर चार लगा देंगे। अगर रिमाइंडर एक आता है, अगर रिमाइंडर एक आता है तो यक्स की पावर एक लगा देंगे। अगर रिमाइंडर फ्रेंड्स यहाँ पर तीन आ, दो आता है तो अगर रिमाइंडर दो आएगा तो यक्स की पावर दो हो जाएगा। अगर रिमाइंडर तीन आता है तो यक्स की पावर तीन हो जाएगा। इस प्रकार से फ्रेंड्स हम इसको लगाएंगे। चलिए यहाँ से फ्रेंड्स शुरू करते हैं प्रश्न को। जैसे जैसे बात करते हैं यहाँ से प्रश्न के कुछ इंपॉर्टेंट हम प्रश्न इसमें लेकर आए हुए हैं। प्रश्न क्या है, प्रश्न दिया जैसे तीन की पावर अगर हमको पैंतीस निकालना हुआ तो इसका इकाई का अंक क्या निकल के आएगा। तीन की पावर पैंतीस का इकाई अंक क्या निकल के आएगा। अगर तीन की पावर पैंतीस है तो इसको हम पैंतीस को चार से भागा देंगे, चार से भी चार से जब भागा देंगे इसको हम तो आठ चौक बत्तीस, आठ चौक बत्तीस, यहाँ पर रिमाइंडर तीन बच रहा है तो तीन बच रहा है तो तीन की पावर हम तीन लिख देंगे। तीन की पावर तीन, तिरिका नौ त्रिक सत्ताईस, सत्ताईस निकल के आ जाएगा। तो इकाई के अंक पर इसमें सात आ जाएगा। इसका आंसर क्या आ जाएगा फ्रेंड्स, सात निकल के आ जाएगा। इसे इसमें देखते हैं, अगर सात की पावर है उनतालीस तो उनतालीस को हम कहेंगे चार, चार से भागा देंगे हम, तो चार से भागा देंगे तो नौ चौक छत्तीस, छत्तीस और तीन बचेगा यहाँ पर, तो सात के रिमाइंडर जो बचेगा रिमाइंडर वह तीन बच जाएगा। तो सात की पावर हम तीन लगा देंगे, सात की पावर तीन करेंगे सात सत्ता उनचास, उनचास सत्ते करेंगे फ्रेंड्स यहाँ पर, उनचास गुणे सात करेंगे तो नौ सात तिरसठ, नौ सात तिरसठ, कुल मिलाकर तीन सौ तैंतालीस होता है। तीन सौ तैंतालीस फ्रेंड्स तो हम कहेंगे यक्स मतलब कि जो है यहाँ पर इकाई के अंक पर क्या आ रहा है, तीन आ रहा है, तो तीन इसका सही जवाब निकल के आ रहा है, तीन सही जवाब निकल के आ जाएगा। इसी प्रकार से इसको देखते हैं फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर अगले को। यहाँ पर फ्रेंड्स यहाँ घात में यहाँ बहुत बड़ी संख्या दी गई है, तो हम तो जानते हैं कि चार से विभाज्यता का नियम क्या होता है, अंत की अगर दो संख्याएं अगर हमारी चार से विभाज्य हैं तो हम कहेंगे यह संख्या चार से विभाज्य होगी, तो हमको सिर्फ दो संख्याओं को लेना है अंत की, तो बासठ है तो बासठ में दो को लेना है, यहाँ से चार से भागा देंगे हम, चार से भागा देने पर अगर हम इसको चार से भागा देते हैं बासठ को, तो यहाँ से पंद्रह चौका साठ, दो आएगा, क्या आएगा, दो निकल के आ जाएगा इसका रिमाइंडर, रिमाइंडर दो आएगा। तो हम कहेंगे आठ की पावर हम यहाँ पर दो लिख देंगे, तो आठ की पावर दो लिख देंगे, तो आठ की पावर जैसे दो लिखेंगे तो आठ अठाए चौंसठ, चौंसठ तो इकाई के अंक पर यहाँ पर चार निकल के आ जाएगा, इकाई के अंक पर चार निकल के आ जाएगा। आशा करते हैं फ्रेंड्स आपको सारे प्रश्न समझ में आ रहे हैं। चलते हैं आगे देखते हैं, जैसे और प्रश्न लाए हैं, जैसे दो तेईस है, तेईस की पावर इक्कीस दिया गया है, चौबीस की पावर बाईस, छब्बीस की पावर तेईस, ऐसे ही इन सभी को गुणा किया गया है। गुणा करने पर देखेंगे हम यहाँ से पहले बात करते हैं तो जैसे तीन दिया गया है, तीन या फ्रेंड तीन की पावर को हम चार से भागा देते हैं, चार से भागा देने पर तो क्या आएगा रिमाइंडर, रिमाइंडर एक निकल के आ जाएगा। तो रिमाइंडर एक निकल के आता तो, तो हम कहेंगे तीन की पावर एक कर देंगे। और गुणे चार है फ्रेंड्स, चार की पावर यहाँ पर सम दिया गया है, अगर चार की पावर सम आती है तो क्या आता है इकाई के अंक पर, हम कहेंगे अगर चार की पावर सम आती है तो इकाई के अंक पर छः आएगा, अगर विषम आती है तो इकाई के अंक पर चार निकल के आएगा। तो सम है तो इकाई के अंक पर छः आएगा, छः गुणे, अब छः है तो छः की पावर अगर फ्रेंड्स कुछ भी दिया गया है, छः की पावर जीरो पाँच मतलब जीरो एक पाँच और छः, इन चारों में से अगर इसकी पावर कुछ भी दिया गया है, हमसे नहीं मतलब है, सम है या विषम है कुछ भी है, तो हम कहते हैं नियम तो पढ़े अभी पीछे, तो हम कहेंगे उसका मान क्या आएगा, छः ही आएगा, गुणे छः। अगर सात है तो सात में इसमें साइक्लिक लग जाएगा, तो सात की पावर को हम चौबीस हो इसको चार से भागा देंगे, तो यह पूरी तरह से विभाजित हो रहा है। तो सात की पावर क्या निकल के आएगा पर सात की पावर चार निकल के आएगा। तो सात की पावर चार का मान कितना होता है, अगर हम करेंगे यहाँ से सात की पावर तीन, सात की पावर तीन तक ले पता तीन सौ तैंतालीस होता है। तीन सौ तैंतालीस को अगर हम सात से गुणा करते हैं तो सात त्रिक इक्कीस, सात त्रिक इक्कीस, तो इकाई के अंक पर एक ही निकल के आने वाला है, इकाई के अंक पर एक निकल के आ जाएगा, तो यहाँ पर एक हो जाएगा। इसको हम आपस में गुणा करेंगे तो छह त्रिक अट्ठारह, यहाँ पर निकल के छह त्रिक, अगर तीन गुणे छः करते हैं फ्रेंड्स तो यहाँ पर अट्ठारह निकल के आने वाला है। इकाई का अंक लेंगे आठ और गुणे छः करेंगे, फिर आठ छंग अड़तालीस, यहाँ पर अड़तालीस निकल कर फिर इकाई का अंक आठ लेंगे, आठ गुणे एक करेंगे तो फ्रेंड्स आठ ही निकल के आने वाला है। तो इकाई का अंक क्या आ जाएगा यहाँ से, इकाई का अंक यहाँ से निकल के आने वाला है आठ, आठ फ्रेंड्स इसका प्रश्न का आंसर निकल के आ जाएगा। तो आठ जैसे आंसर। चलते हैं नेक्स्ट पर, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न। जैसे फ्रेंड्स यह दिया गया है, इसको जोड़ा गया है, अब इसको हम कैसे निकालेंगे, इसका इकाई का अंक क्या निकल के आने वाला है। तो इसमें हम कुछ ऑप्शन रखते हैं, तो कुछ ऑप्शन जैसे दे देते हैं हम कि ए बात करते हैं, ए आता है एक, और बी बात करते हैं, बी आता है जैसे दो आता है, और सी जीरो आता है, और डी बात करते हैं यहाँ से इकाई के अंक पर पाँच। तो हम बात करेंगे इसमें से कौन सा ऑप्शन सही जवाब इसका निकल के आएगा, आप सभी को बताना है। जैसे देखते हैं हम यहाँ से, अब सॉल्व करते हैं इसको हम, तो सॉल्व करने पर बारह को हम क्या लिख सकते हैं, बारह को हम लिखेंगे तीन गुणे चार, तीन गुणे चार, तो यहाँ से इनका पावर पचपन है, पचपन लिख देंगे, और बटे में तीन की पावर ग्यारह है, प्लस आठ की पावर अड़तालीस बटे, अब सोलह को हम क्या लिख सकते हैं, सोलह को हम क्या लिख सकते हैं, आठ गुणे दो लिख सकते हैं, आठ गुणे दो लिख सकते हैं, पावर अट्ठारह है। तो यहाँ से बराबर करेंगे हम, तीन की पावर यहाँ पर आ जाएगा पचपन और गुणे चार की पावर पचपन बटे तीन की पावर ग्यारह प्लस का चार की, यहाँ पर आठ की पावर अड़तालीस है और नीचे आठ की पावर अट्ठारह है, आठ की पावर अड़तालीस बटे आठ की पावर अट्ठारह और गुणे दो, गुणे दो की पावर अट्ठारह।
तो यहाँ से फ्रेंड्स हम देखेंगे कि तीन की पावर ग्यारह हर में है और तीन की पावर पचपन अंश में है, तो हम कहेंगे घातों का यहाँ पर घट जाएगा। तो जैसे ही पचपन में से ग्यारह चला जाएगा तो तीन की पावर चौवालीस बचेगा। तीन की पावर क्या बचेगा फ्रेंड्स, चौवालीस बच जाएगा। तो चौवालीस बच जाएगा। अगर यहाँ से देखते हैं तो चार की पावर सम है या विषम है, यहाँ पर चार की पावर क्या है, विषम दिया गया है। तो चार की पावर अगर विषम दिया गया है तो इसका मान चार ही आएगा। क्या आएगा, चार ही आएगा, गुणे चार। अब इसको और बटा, बटे में कुछ नहीं है बचा यहाँ पर। अब बचा यहाँ पर अठारह अट्ठारह है, आठ की पावर अट्ठारह है और यहाँ से देखेंगे आठ की पावर अड़तालीस है। तो अट्ठारह में से जब अड़तालीस मतलब अड़तालीस में जब अट्ठारह को घटाएंगे तो यहाँ से निकल के आने वाला फ्रेंड्स आठ की पावर, आठ की पावर क्या निकल के आना, आठ की पावर निकल के आने वाला है यहाँ पर। आठ में से आठ चला जाएगा, जीरो बचेगा, और आठ चार में से एक चला जाएगा तो तीन बचेगा, तीस आ जाएगा। बटे में हम दो को क्या लिख सकते हैं फ्रेंड्स, हम दो को लिख सकते हैं दो गुणे दो गुणे दो, मतलब कि दो गुणे दो मतलब आठ लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ से हम दो को लिख सकते हैं। यहाँ से हम अगर दो की बात करते हैं तो दो को हम लिख सकते हैं फ्रेंड दो की पावर तीन क्या होता है, दो की पावर तीन करेंगे तो दो की पावर तीन मतलब कि आठ होता है। तो आठ की पावर यहाँ से अगर हम करेंगे इसको दो की अट्ठारह है तो अट्ठारह को हम क्या लिख सकते हैं, दो की पावर तीन गुणे दो गुणे दो। तो क्योंकि घात का अगर घात के ऊपर घात है, घात का आपस में गुणा हो जाता है। हम कहेंगे दो की पावर अगर हम तीन करते हैं, सॉरी यहाँ पर छः आ जाएगा, छः त्रिक अट्ठारह, तो दो की पावर तीन का मान क्या होता है, आठ होता है, आठ की पावर छः। फिर इसको फ्रेंड्स हम आठ की पावर छः है, इसमें से आठ की पावर छः निकल के आ जाएगा यहाँ पर। तो इसको हम सॉल्व करेंगे, तीन की पावर चौवालीस को अगर हम भाग देते हैं चौवालीस को चार से, तो यह पूरी तरह से विभाजित हो जाता है। तो तीन की पावर यहाँ पर आ जाएगा चार, तीन की पावर चार का मान क्या निकल के आता है फ्रेंड्स, अगर हम तीन की पावर चार लिखते हैं तो तीन की पावर चार और गुणे का चार प्लस आठ की पावर तीस में से छः चला जाएगा तो आठ की पावर चौबीस बचेगा, आठ की पावर चौबीस। हम तीन की पावर चार, तीन की पावर चार का मान क्या होता है, तीन की पावर चार अगर करेंगे, तीन की पावर तीन करेंगे सत्ताईस आएगा, तीन की पावर चार करेंगे तो इक्यासी आएगा, मतलब इकाई के अंक पर यहाँ पर एक आएगा और गुणे यहाँ पर चार दिया गया है। इसी प्रकार से अगर यहाँ देखेंगे प्लस में आठ की पावर अगर चौबीस है, इसको चार से भागा देंगे, चार से भागा देने पर यहाँ पर निकल के आने वाला है जीरो, तो आठ की पावर हम लिख देंगे, अगर जीरो आता है तो आठ पावर चार लिख देंगे, तो आठ पावर चार करेंगे तो तीन तक हमको पता है आठ की पावर तीन तक क्या होता है, पाँच सौ बारह होता है, पाँच सौ बारह होता है, इसको हम आठ से गुणा करेंगे तो आठ दूनी सोलह, इकाई के अंक पर छः ही निकल के आने वाला है। तो हमको इकाई के अंक से मतलब है तो छः आएगा यहाँ पर।
तो छः और चार कुल मिलाकर दस निकल के आने वाला है। तो इकाई के अंक पर यहाँ पर क्या आएगा, जीरो आएगा। जीरो ऑप्शन नंबर सी में है। ऑप्शन नंबर सी फ्रेंड्स सही जवाब निकल के आ जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट पर, एक क्वेश्चन और बचा है उसको भी देख लेते हैं। क्या दिया गया है, यह प्रश्न दिया गया है बारह चौंतीस सात सेवन के की पावर बहत्तर दिया गया, में इकाई का अंक छः है तो के का मान क्या होगा। अगर इकाई का अंक फ्रेंड्स छः है तो इसका के का मान क्या निकल के आने वाला है। हम कहेंगे के की पावर बहत्तर दिया गया है, हम मान के चल रहे हैं के की पावर कुछ भी है, तो बहत्तर को हम यहाँ से चार से भागा देते हैं। चार से भागा देने पर देखेंगे कि चार से यह पूरी तरह से विभाजित हो रहा है, चार से यह पूरी तरह से विभाजित हो रहा है। हम कहेंगे अगर हम के की पावर चार लिखते हैं तो के की पावर चार करेंगे तो यहाँ से अगर हम के बराबर मान के चलते हैं आठ है, के की पावर आठ है, अगर हम आठ की पावर चार लिखते हैं तो हम कहेंगे इकाई के अंक पर छः ही देगा, इकाई के अंक पर छः ही देगा, जो कि छः यहाँ पर दिया गया है। अगर फ्रेंड्स छः है तो छः की पावर कुछ भी हो उससे मतलब हमको नहीं है, तो यह इकाई का अंक छः ही देगा। इसी प्रकार से दो है, दो अगर हम के के जगह पर दो मानते हैं मतलब कि बहत्तर है, बहत्तर की पावर चार देखेंगे तो यहाँ पर दो की पावर चार आएगा। दो की पावर चार का मान कितना होता है फ्रेंड्स, अगर हम कहेंगे तो दो की पावर चार का मतलब सोलह होता है, मतलब छः निकल के आ जाएगा इकाई के अंक पर। यहाँ पर भी हम कहेंगे तीनों पर भी इकाई के अंक पर अगर यहाँ पर के रखेंगे तो छः छः निकल के आने वाला है, तो हम कहेंगे इसका इकाई का मान क्या होगा, उपर्युक्त सभी निकल के आ जाएंगे। तो अब ऑप्शन नंबर डी सही जवाब निकल के आ जाएगा। आशा करते हैं फ्रेंड्स आज के बाद आपको इकाई के अंक में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। हम इसमें जितने भी प्रश्न बनते थे हम सब प्रश्न इसमें ला दिए हैं। तो धन्यवाद दोस्त, अगर आपको यह प्रैक्टिस या वीडियो जो है अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, और आपने अभी तक चैनल हमारे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद दोस्त।